कर्रासाब मनोज यादव जी विकार रसूल वानी जी शेक्स अफ्रल्वा जी नदीम शरीफ जी डॉक्टर बगत जी स्टेज पे कॉंग्रेस पार्टी के अलायंस पार्टनर के जो नेता हैं हमारे कारे करता मीडिया से जो हमारे मित्र है आप सबका यहां बहुत-बहुत स्वागत नमस्कार कैसे हैं आप लोग ठीक है शायद लोगों को यह भाईया यह माईक को ठीक करिए यह टून टून जो हो रहा है कर रहे कर रहे करी करी अवाज नी आरी मरख नहीं अब आ रही है, सुनाई दे रहा है अब, चालू हो गया, कैसे आप लोग, ऐसी सुन्दर जगह है, कि मैं अगली मीटिंग में जाना नहीं चाह रहा हूँ, आप ने फसा दिया मुझे, मुझे लग रहा है कि यहां अगली मीटिंग में ना जाओं, यहीं आपके साथ एक दो दिन रहूँ, आप सब का यहां दिल से सुवागत करता हूँ, आप से मैं दो तीन चीज़े कहना चाहता हूँ, सबसे पहले आपने देखा होगा, कि पूरे देश में BJP के लोग, RSSS के लोग, नफरत फैला रहे हैं, हिंसा फैला रहे हैं, डर फैला रहे हैं, तो लड़ाई, दो विचार दाराओं के बीच में है, एक तरफ नफरत, हिंसा, डर, दूसरी तरफ, महबबत, रिस्पेक्ट, इज़त, आपने देखा होगा, कन्या कुमारी से कश्मीर, चार हजार किलोमेटर हम चले, और हमने बीजेपी के खिलाफ नारा दिया, नफरत के बाजार में महबबत की दुकान खोलनी है, उनका काम नफरत फैलाने का है, हमारा काम महबबत फैलाने का है, वो तोड़ते हैं, हम जोड़ते हैं, और अंत में नफरत की काट महबबत से ही होती है, आप सब जानते हो, नफरत को नफरत से नहीं काटा जा सकता है, नफरत को मोहबच से ही काटा जा सकता है, हराय जा सकता है और आपने इस चुनाव में देखा होगा पहले नरेंद्र मोदी जी चाती फेला के आते थे अब नरेंद्र मोदी जी ऐसे आते हैं पहले बड़े-बड़े भाशन करते थे इस बार पार्लमंट में घुचने से पहले उन्होंने अपने सिर पर कॉंस्टिटूशन को रखा फिर गए अंदर भाईयों और बहनों पहली बार हिंदुस्तान के इतिहास में पहली बार स्टेट हुड छीना गया है यूनियन टेरिटरी को पहले यूनियन टेरिटरी को स्टेट बनाया गया था स्टेट को बाट कर दो स्टेट बनाया गये तेलंगाना बना चत्तिस गड़ बना उत्राखंड बना अरुनाचल को स्टेट बनाया गया मगर पहली बार हिंदुस्तान के किसी स्टेट को रद करके लोगों का जो हक है वो चीना गया पहली बार हुआ है ऐसे हिंदुस्तान के इतिहास में मॉडरन इंडिया में ये काम पहले कभी नहीं किया गया है तो सबसे पहले जमू कश्मीर को जो स्टेटूड है वो वापिस देना है क्यूंकि आपका सिर्फ स्टेट नहीं चीना गया आपके अधिकार आपका धन सारा का सारा आपसे चीना जा रहा है 1947 में हमने राजाओं को हटा कर लोगतंत्रिक सर्कार बनाई हमने देश को Constitution दिया आज जम्मू कश्मीर में राजा बैठा हुआ है उसका नाम LG है मगर वो है राजा और जो आपका धन है आपसे चीना जा रहा है बाहर के लोगों को दिया जा रहा है चाहे वो आपके कॉंट्राक्स हो सारा का सारा फाइदा बाहर के लोगों को मिल रहा है और जम्मू कश्मीर के लोगों से छीना जा रहा है तो हमारा पहला कदम जम्मू कश्मीर को स्टेट हुड वापिस देने का होगा हम चाहते थे हम चाहते थे कि चुनाओ से पहले आपको स्टेट हुड मिले और स्टेट बनने के बाद चुनाओ हो बीजेपी यह नहीं चाहती है और उन्होंने कहा है कि पहले चुनाओ होगा और उसके बाद स्टेट हुड की बात होगी और हम कह रहे हैं कुछ भी होगा जम्मू कश्मीर के लोगों को स्टेट हुड हम दिलवाएंगे बीजेपी चाहे बीजेपी चाहे ना चाहे बीजेपी चाहे ना चाहे इंडिया गटबंदन इतना दबाव डालेगी कि जम्मू कश्मीर के लोगों को स्टेट हुट दे नहीं ही होगा यहाँ पे हम सब जानते हैं कि बिजली के प्रोजेक्ट्स बनाई जा रहे हैं मगर सच्चाई है कि बिजली के प्रोजेक्ट्स का फाइदा आपको नहीं मिलता है कहा गया है कि प्रोजेक्ट के पांच किलोमीटर रेडियस में आप लोगों को बिजली मिलेगी फ्री में बिजली मिलेगी अगर वह नहीं हो रहा है कि और बिजली के प्रोजेक्ट्स का फाइदा आप लोगों को मिलना चाहिए स्टेट हुड मिलेगा शुनाओं में हम जीतेंगे तो यह काम हम आपके लिए करके देंगे आप देश के लोगों को बिजली दे रहे हो और आपके जेव में से बिजली का पैसा लिया जा रहा है चीना जा रहा है जादा रेट देते हुआ यह अन्याय है इसको हम ठीक करेंगे भाईयों और बेहनों पूरे देश में नरेंद्र मोदी जी ने बेरोजगारी फिलाई है पता नहीं आपने अदानी जी का नाम सुना है सुना है हां मोदी जी के मित्र है पार्लमंट में मुझे कहा आप देखिए पार्लमंट में मुझे कहा की पार्लमंट में मैं अदानी और अंबानी का नाम नहीं ले सकता तो मैंने गा ठीक है नाम नहीं ले सकता तो कुछ तो कहना पड़ेगा तो एवन एटू नाम दिया मैंने उनको हम दो हमारे दो नरेंद्र मोदी अमिच्छा अंबानी अधानी ह Ary कि इनकी सरकार चल रही है और अगर चोगansen कॉई चोटा काम करता है कि मॉजदूरी करता है और चोटा बिजनस चलाता है होटेल चलाता है टूरिसम का बिजनस चलाता आ है तो उसके लिए नरेंद्र मोदी जी जी एस्टी लाते हैं, नोट बंदी कराते हैं और बैंक के दर्वाजे बंद कर देते हैं और पूरी की पूरी सरकार इन दो अरब पतियों के लिए चलाई जा रही है यह मैं आपको कहता हूँ, कि अगर आप देखेंगे, तो यह जो आप से स्केट्रूट छीना गया है, इसका भी लक्ष उन्ही दो अरब पतियों की मदद करने का है और जम्मू कश्मीर के जो लोग हैं, जो वियापारी हैं, जो इस प्रदेश को, इस देश को रोजगार देते हैं चाहे वो टूरिजम की बात हो, हैंडी क्राफ्स की बात हो, उन सब को यह दबा कर रखते हैं जो हालत देश में है उससे खराब हालत जम्मू कश्मीर में है देश से ज़ादा बेरोजगारी यहां जम्मू कश्मीर में और यह उल्टी सिधी बात करते हैं कभी नरेंद्र मोदी समुदर के नीचे चले जाते हैं कभी हवाई जहाज में उड़ते हैं कभी किसी नेता से गले लग जाते हैं मगर बेरोजगारी के बारे में इन्होंने कुछ नहीं किया है तो यहां हमारे एक युवा नेता है एक बात मान कर चलो यहां पर कॉंग्रेस पार्टी की अलायंस की सरकार आ रही है यह निश्चित है यह होने जा रहा है और हमारा पहला काम हमने नैशनल मैनिफेस्टों में कहा और मैं यहां भी कह रहा हूँ जो भी सरकारी वेकंसीज हैं उनको हम भरेंगे और एज को हम 40 साल तक एक्स्टेंट कर देंगे जो डेली वेज का काम करते हैं उनको हम रेगुलराइज करेंगे पर्मनन्ट करेंगे और उनकी जो आमदनी है उसको हम बढ़ाएंगे मगर हमारा लक्ष होगा कि हम सब को लेकर एक साथ मिलकर जमू कश्मीर की सरकार चलाएं सब की रिस्पेक्ट हो सब को एक साथ लेकर हम चले और जैसे मैंने देश में वहाँ बाकी देश में कहा भरत जोड़ो यातरा में हर स्टेट में कहा नफरत को मिटाना है जहां भी ये नफरत की दुकान खोलेंगे जहां भी ये नफरत फैलाएंगे वहाँ हम महबबत की दुकान खुले आखरी बात मैं आपसे कहना चाहता हूँ इतनी सुन्दर जगा है चुनाओ के बाद मुझे यहाँ आना पड़ेगा और ये ये जो आपने वकार जी वकार जी कर्रा साब ये आपने जो मेरा 45 मिनट का प्रोग्राम यहाँ बनाया है ये आपने मुझे ठग लिया यहाँ पर कम से कम एक दिन, दो दिन, तीन दिन का प्रोग्राम बनना चाहिए मुझे ऐसी जगा देखने को नहीं मिलती है ऐसे प्यारे लोग कम से कम, कम से कम यहाँ मुझे दो तीन दिन के लिए लाईए और यहाँ गुमाईए पांच मिनिट, दस मिनिट जितना चाहते हो, कोई प्रब्लम ने है हाँ तो तो आपने देखा होगा, पहले कहा कि नरेंद्र मोदी को, बीजेपी को कोई हरा नहीं सकता नरेंद्र मोदी जी कहते हैं, भाया मेरी डाइरेक्ट लाइन है, भगवान से मैं डाइरेक्ट बात करता हूँ और वो भी देश की मेटिया को बोल रहे है, अगर कॉंग्रेस पार्टी का कोई आए मेरे पास, जैसे करना सब आए, या वकार आए और कहें कि भाया मैं डाइरेक्ट ली बगवान से बात करता हूँ, मैं उन्हें कहूंगा भाया ऐसे करो, आप ये बात बाहर मत गलती से बोल देना नुकसान हो जाएगा, लोग पता नहीं क्या कहेंगे, मगर नहीं, देश का प्रधान मंत्री जा सकता है, कह सकता है भाया मैं नॉन बायोलोजिकल हूँ, बाकी हिंदुस्तान बायोलोजिकल है, बाकी हिंदुस्तान बायोलोजिकली पैदा हुए, मैं नॉन बायोलोजिकल हूँ, मैं डाइरेक्ट बगवान से बात करता हूँ और इस चुनाव में भगवान ने नरेंद्र मोदी को डाइरेक्ट मेसिज दे दिया कि भईया आपको लगता है कि आप भगवान से बात करते हो मगर भगवान आम जनता से बात करता है और भगवान आम जनता की राय को सुनकर काम करता है तो हमने नरेंद्र मोदी को साईकोलोजिकली उडा दिया है मैं आपको बता रहा हूं मैं पार्लमन में बैठता हूं पूरी कॉन्फिटिंस गायब हो गई उनकी इंडिया घट्बंधन कड़ा हो गया एक साथ मिलकर हम लड़े पूरी की पूरी confidence हिंदुस्तान के प्रधान मंत्री की गायब हो गई है आप मुझे बताओ आप देखो उन्होंने पहले कहा कि जाती जनगर्णा नहीं होगा हमने कहा जाती जनगर्णा होगा अब RSS के लोग कह रहे हैं भहिया जाती जनगर्णा सही बात है फिर उन्होंने कहा कि हम lateral entry से बाहर के लोगों को सरकार में लाना चाहते हैं हमने कहा ऐसे नहीं होगा पारलमन में बात उठाई थोड़ा सा दबाव डाला BJP को लोग कहते हैं नहीं भहिया lateral entry नहीं होगी तो अब एक बात समझ लो अब नरेंद्र मोधी हिंदुस्ताइन की जनता से ड़ते हैं और अब बस थोड़ा सा समय बचा है नरेंद्र मोधी BJP इनको हम सरकाय से हटा दें मगर हम हम चाहते हैं कि देश में भाईचारा हो सब की respect हो एक दूसरे के साथ इज़त से बात हो जो कमजोर लोग है चाहे वो किसान हैं मजदूर हैं छोटा बिजनस चलाने वाले लोग हैं उनको लगे कि इस देश में हमारी भी भागिदारी है बैंक के दर्वाजे हमारे ले खुले हैं कर्जा माफ हमारा भी होता है और सिरफ देश दो तीन लोगों के लिए नहीं चलता है यह हम चाहते हैं और यही काम यही काम हम जमू कश्मीर में शुरू करेंगे और और कुछी समय में आप देख ले न यहाँ पर यह आप वकार जी यहाँ पर चुन कर जाएंगे आप जिताओगे इनको हमारी सरकार बनेगी और यह आपके लिए पूरे दिल से दम लगाकर आपके लिए काम करेंगे वकार जी यह आप मुझे एक वाइदा करो कि यहाँ पर आप मुझे एक दो दिन के लिए लाओगे और यहां के लोगों से मतलब अच्छी तरह जैसे ऐसे नहीं मगर अच्छी तरह मिलाओगी और गूल के एरिया में मुझे वहां पे ले जाओगी आप सब का दिल से बहुत बहुत धन्यवाद आपने इतने प्यार से मेरा स्वागत किया धन्यवाद नमस्कार जहन शुक्रिया तो गदी आगे पड़ो रहू जी आगे पड़ो रहू जी आगे पड़ो रहू गी आगे पड़ो जी